हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल एक्स रोजगार में और इस वीडियो में हम बात करेंगे जो चेराख प्रोजक्ट के अंतरगा जितने भी पोस्ट के दोस्तों एंटरव्यू हुए थे तो यहां पर जो सलेक्टेट कैंडिडेट है उसकी लिस लिस्ट जारी कर दी गई है और साथ इसाथ वेटिंग में जो कैंडिडेट है उनकी लिस्ट जारी कर दी गई है यहां पर ओल्ली रोल नंबर यहां पर देखने मिलेगा आप लोगों को देख सकते हैं स्टेट प्रोजेक्ट मैनेजर मॉनेटरिंग एंड एवलिशन के यही इस वीडियो का मोटो था कि आप लोगों को बताना कि रिजल्ट आ चुके हैं और कम्यूनिटी कोडिनेटर के रिजल्ट अब वेबसाइट पर देखके ऐसा लगता है दोस्तों कि दिवाली की छुट्टी के बाद ही आएगा काफी कमेंट आ रहे हैं कि अभी तक रिज एक्जाम का कम्यूनिटी कोडिनेटर का तो इस वेबसाइट के अपडेट से मुझे यही लगता है कि दिवाली के बाद ही अब आएंगे और आप लोग अपना मेल चेक करते रहे हैं शायद मेल पर भी आजाए बट यहाँ पर नोटिफिकेशन जरूर आएगा चाहे मेल पर जरूर यहाँ पर आप लोगों को देखने मिलेगा तो यह रिजल्ट जो बाकी पोजिसन के लिए एक्जाम हुए थे दैन उसके बाद एंटर्व्य हुए थे तो उसके बाद यहाँ पर फाइनल कैसे मेरी लिस्ट जारी की गई है यहाँ पर देखेंगे आपका जो रिजू मार्क्स यहाँ पर वेटेज देते हुए आपका स्कोर निकाला गया है और दैन इंटर्व्यू के 25% वेटेज लेते हुए यहाँ पर फाइनल स्कोर यहाँ पर टोटल स्कोर एप्लिकेंट के तयार किये गये है तो जो गैंडिडिट 78.41 यहाँ तक पहुँचे हैं उनको यह यहाँ पर सेलेक्ट किया गया है और यहाँ पर देख सकते हैं बेस्ट ऑन दे अब अब मेरिट लिस्ट कुछ यहाँ पर निर्देश दिये हुए है कि किस प्रकार से आपका सेलेक्शन हुआ है following rules is applicable the candidate getting selected or waiting list तो in order of preference if applicant selected for any state project manager position then his her name has been animated for all other position जो candidate अगर state manager पोजिशन के लिए सेलेक्ट हुए है और वो सेम दूसरे ही यहाँ पर पोजिशन के लिए अपलाई किये हैं तो उनका eliminate कर दिया गया है नाम other post से other position से और उनको या तो waiting list में रखा है या उनका नाम पूरे तरीके से eliminate कर दिया गया तो ऐसे कुछ rules यहाँ पर छोटे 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 लिखे हुए हैं और यहाँ पर देखेंगे सिमिलरी इफ candidate selected in position of preference for project executive level has been enabled by other post और यहाँ पर एक notice लिखा हुए देख सकते offer letter जो आपको offer letter मिलेगा यहाँ पर जो selected candidate है उनको candidate के विदिन यहाँ पर three working days में आपको यहाँ पर मिल जाएगा आपके registered email पर तो जो office का working days है यह result set परसो रात को आया है दोस्तो और कल मैं वीडियो नहीं बना पाया कल काफी वीजिस से डू था तो यहाँ पर देखेंगे three working days में तो यह आई होप आप लोगों के जो candidate select हुए है वो अपना नाम चेक कर लेंगे और यहाँ पर बोला है तीन working day में यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा करके यहाँ पर offer later तो आप अपना email id में चेक कर सकते हैं और यहाँ पर लिखा है the selected candidates are required to send their appearance for the offer position within week time from the publication of result तो यह आपको response करना है यहाँ पर कि आपको मिल गया है और आपको charge लेना है यहाँ पर देख सकते है latest by number 3 within week आपको यहाँ पर position लेना है और failure to send acceptance by above the date will be considered non-responsive and select candidate is not entered to offer position and offered waiting list candidate on married तो अगर आपको आया होगा तो आपको thank you response वहाँ पर लिख देना है अगर आपको मिल गया है offer later तो तो इस वीडियो में इतना ही बने रहे है नेक्स्ट रोजगार के साथ I hope यह वीडियो थोड़ा सा आप लोगों के लिए helpful रहा हो और यह candidate यह लगातार comment कर रहे हैं कि community coordinator के कब आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं 3 November यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग 3 November तक इस vacancy के लिए इस process चलेंगे तो मुझे लगता है कि अब जो community coordinator के जो result है वह आपके यह interview के date है वह आपके दिवाली के बाद ही आप लोगों को देखने मिलेंगे तो इस वीडियो में इतना ही बने रहे हैं एक्स्ट रोजगार के साथ थैंक्यू धन्यवाद आपके तो उन्यवाद